अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to our Hindi class. तो बच्चों, आज हम जो कविता पढ़ने वाली है वो हमें बहुत तरीके से सीख देती है, बहुत अच्छी अच्छी सीख देती है कि हमें ज़िंदगी में हमें हमें आगे, हमेशा आगे बढ़ना चाहिए। कभी किसी भी कठिनाई या परेशानी से हमें हार नहीं मानना चाहिए। तो आज हम जो कविता पढ़ने वाले हैं उसका नाम है जीवन, पेज नंबर अट्ठाईस। जीवन है चलने का नाम, करना कभी न विश्राम। तो इस दो पंक्तियों में कवि ये कहना चाहता है कि जीवन जीवन में हमेशा हमें काम करनी चाहिए, मेहनत करनी चाहिए। कभी भी बगैर मेहनत किए हमें कुछ फल मिल सकता है? नहीं मिल सकता। अगर आप एग्ज़ाम में अच्छे से नहीं पढ़ोगे तो आपको अच्छे मार्क्स मिल सकते हैं, आप पास हो सकते हो, नहीं हो सकते। तो इसी तरीके से हमें ज़िंदगी में हमेशा आगे बढ़ने के बारे में सोचना चाहिए। घड़ी सदा टिक टिक करती, रुकने का नहीं लेती नाम। घड़ी नुमा सब आगे बढ़ना, सूरज सा नित ऊपर उठना, कन कन में उपनत्व देखकर सबको दिल से करो प्रणाम। तो इस पंक्तियों में कवि ये कहना चाहता है कि घर घड़ी को आपने देखा है, घड़ी कभी रुकती है क्या? घड़ी का काम क्या होता है? वो हमेशा चलती रहती है। तो उसी तरीके से हमें घड़ी की तरह चलते रहना है। और सूरज सूरज जिस तरीके से देखा है आपने सुबह में सूरज जब आ, जब आता है, जब सूरज की किरणें ज़मीन पर पड़ती है तो वो ऊपर आता है ज़मीन से, यानी नीचे से ऊपर आता है। तो हमें उसी तरीके से सिर्फ आगे बढ़ने के बारे में सोचना चाहिए और लोगों को अपना अपनाना चाहिए प्यार से। लहराना सागर से सीखो, आसमान सा हृदय विशाल। हृदय यानी दिल। तो सागर आप सागर आप लोगों को सभी को पता है किसे कहते हैं, सागर यानी समंदर। तो लहराना यानी जैसे उसकी लहरें आपने देखी है ऊपर नीचे होती है, तो वैसे ही हमारी ज़िंदगी में बहुत सी कठिनाइयाँ आती है, कभी खुशी आती है, कभी गम आता है, तो हमें उन सबसे लड़ने का हौसला रखना चाहिए। और आसमान सा हमें दिल, हृदय विशाल यानी आसमान देखा है आपने कितना बड़ा होता है, तो उसी तरीके से हमें अपना दिल भी उतना ही बड़ा रखना चाहिए। अगर हम हमसे हमारे साथ किसी से झगड़ा हो जाए या हम किसी से नाराज़ है तो हमें बड़ा दिल रखकर उसे माफ़ कर कर देना चाहिए, उस चीज़ को भूल जाना चाहिए। सहनशील बन धरती जैसे मिलजुल करते जाना काम। तो आप लोगों ने धरती को देखा है कि धरती कितनी, कोई भी परेशानी हो, बारिश हो, धूप हो, ठंडी हो, कोई भी मौसम हो, जिस तरीके से वो सब सहती है तो उसी तरीके से हमें धरती से सहने की शक्ति, मजबूती की शक्ति हंस लेना चाहिए और हमेशा एक दूसरे से मिलजुल कर प्यार मोहब्बत से रहना चाहिए। जो चलता वह आगे बढ़ता, मेहनत कर पाता पदनाम। तो आपने देखा है, अभी तक आपने जितने भी मशहूर लोगों के नाम सुने हैं तो वो मेहनत करके ही आगे बढ़े हैं। ऐसा है कि किसी को इसमें मिला है, किसी को रेडीमेड मिला है, किसी को आराम करने से मिला है, ऐसा नहीं है। अगर आप मेहनत करोगे तो ही आप उसका अच्छा फल पाओगे, तो ही आपका नाम होगा। तो उस तरीके से हमें मेहनत करते हुए आगे बढ़ना चाहिए। माँ जैसे, माँ जैसी हो मीठी बोली, मन में सच्चे उच्च विचार। तो माँ जैसी सच्ची बोली यानी माँ हमेशा हमें अच्छी बातें सिखाती है, तो उसी तरीके से हमें अच्छी बोली और अच्छी बातों बातें करनी चाहिए और अपने मन में, अपने दिल में हमेशा पॉजिटिव थिंकिंग रखनी चाहिए, अच्छी बातें सोचनी चाहिए। अपने जैसा सबको जानो, सेवा कर लो सुविचार, जीवन है चलने का नाम, करना कभी नहीं विश्राम। तो अपने ही जैसा सभी को आप लोगों ने सबके साथ अच्छा व्यवहार करना चाहिए, कभी किसी को नीचा नहीं समझना चाहिए और अपने बड़ों की सेवा करके ही हम अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ सकते हैं। तो बच्चों, आप लोगों को ये कविता अच्छे से पढ़नी है और याद करनी है, ठीक है। उसके बाद आपकी वर्कबुक में आप लोगों को यहाँ पर पेज नंबर तिरपन पर दिया गया है, कविता से उचित उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। तो यहाँ पर आप लोगों को कविता अच्छे से पढ़नी है और यहाँ पर आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर तीन आंसर दिए गए हैं, तो आप लोगों को सही उत्तर चुनकर ये वाक्य पूरा करना है, ओके। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को प्रश्न उत्तर दिए गए हैं, तो आप लोगों को प्रश्न अच्छे से पढ़ना है, कविता समझनी है और इसके उत्तर ढूंढना है। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को फिर से रिक्त स्थानों कविता की पंक्ति आप लोगों को यहाँ पर पूर्ण करनी है। उसके बाद कविता से समान अर्थ वाले शब्द लिखो। समान अर्थ वाले शब्द आप लोगों को पता है, सेम मीनिंग, तो आप लोगों को यहाँ पर कविता में से ही समान अर्थ वाले शब्द ढूंढकर यहाँ पर उसके उत्तर लिखना है। So student, do your homework on time. इंशाल्लाह we will meet in the next class. अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।